Hello student, welcome back. तो पिछले लेक्चर्स में हम लोगों ने टेक्नोमेट्री स्टार्ट कर दिया था। तो टेक्नोमेट्री में हम लोगों ने टेक्नोमेट्री फंक्शंस में साइन फंक्शंस का देखा था और कास का graph सीखा था। तो इस वाले लेक्चर्स में हम लोग टेन, कॉट, सेक, कोसेक की बात करेंगे, ठीक है, कि टेन का हम लोग graph कैसे बनाते हैं, काट का graph कैसे बनाते हैं, सेक का कैसे बनाएंगे, कोसेक का, जितने हमारे पास रेशियो और टेक्नोमेट्री। फिर उसके बाद हम लोग इनवर्स टेक्नोमेट्री की बात करेंगे, ठीक है। तो जैसे आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पर कि y is equal to tan x का graph आपको बनाना है। तो सबसे पहले हमें क्या ज़रूरत पड़ेगी, एक्स वाई प्लेन की ज़रूरत पड़ेगी। तो लाइक this कुछ मैं मिडिल से ले लेता हूँ। ये आपके पास एक्स एक्सिस है, ये आपके पास वाई एक्सिस है बेटा, ठीक है, ओके। अब जरा हम लोग समझते हैं, यहाँ पर कुछ मैं लाइनिंग करता हूँ, अभी बताता हूँ क्या है। अब यहाँ पर जो y is equal to tan x है, ये अपना क्या है, जीरो जीरो है, जीरो है, इधर वन है, सॉरी पाई बाई टू लेकर चलते हैं, ठीक है। ये पाई बाई टू है, ये पाई है, ये थ्री पाई बाई टू है और ये टू पाई है, ठीक है। इधर क्या है अपने पास, लेफ्ट में जीरो के लेफ्ट में minus pi by two, minus pi, minus का थ्री पाई बाई टू, माइनस का two pi. Are you agree? अब बेटा देखिए करना क्या है, ये जो y is equal to tan x है, अगर आप यहाँ से अप्रोच करो कि अगर मान लीजिए मैं x की वैल्यू जीरो पिक करता हूँ, क्या लेता हूँ, x को जीरो पिक करता हूँ, तो जैसे बेटा मैं x को जीरो पिक करूँगा तो tan जीरो की वैल्यू जीरो हो जाएगी। इसका मतलब है कि y की वैल्यू हमें जीरो मिल जाएगी। यस या नो? जैसे मैंने x पिक किया जीरो, y हमें जीरो मिल गया। अगर मान लीजिए मैं x को यहाँ पर थोड़ा सा बढ़ाता हूँ, इस जीरो को जब मैंने x को जीरो किया, ये जीरो जीरो है, ठीक है, तो जब मैंने इसको जीरो किया तो मुझे जीरो मिला। मान लीजिए इस पाई बाई टू से पहले आपके पास बीच में पाई बाई फोर आएगा, तो अगर मैं टेन पाई बाई फोर करता हूँ तो मेरे को वैल्यू वन मिलती है।
मिलती है या नहीं मिलती है? टेन पाई बाई फोर। तो अगर मैं x को पाई बाई फोर करता हूँ तो यहाँ पर y की वैल्यू वन मिलती है। अगर मैं टेन पाई बाई टू करता हूँ, x को पाई बाई टू लेता हूँ तो टेन पाई बाई टू की वैल्यू इन्फिनिटी चले जाती है। अगर मैं नेगेटिव में आता हूँ, माइनस पाई बाई टू लेता, माइनस पाई बाई फोर लेता हूँ तो माइनस का वन मिलता है, और माइनस का पाई बाई टू लेता हूँ तो माइनस का इन्फिनिटी मिलता है। यस या नो? तो इसका मतलब है कि जैसे जैसे मैं x को बढ़ा रहा हूँ y की वैल्यू लगातार बढ़ रही है, और जब मैं x की वैल्यू डिक्रीज कर रहा हूँ तो y भी माइनस इन्फिनिटी की ओर डिक्रीज कर रहा है, माइनस इन्फिनिटी की ओर जा रहा है। यस या नो? इसका मतलब है कि इसका graph कहाँ से बनाएंगे, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच बनेगा। कैसे बनेगा इसका graph? इसका graph बेसिकली कुछ ऐसा आपको दिखेगा कि जब मैंने x लिया तो मुझे y zero मिला, फिर जब मैंने इसको बढ़ाया x को तो ये कुछ ऐसा गया, जब मैंने इसको पाई बाई टू किया तो इन्फिनिटी की ओर ऐसे निकल गया, जब मैंने नेगेटिव की ओर आया तो ये माइनस इन्फिनिटी की ओर निकल गया। तो इसका जो graph बना माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच बना। फिर अगले बार जब आप इसके आगे बढ़े, पाई तक पहुंचे हम लोगों ने, तो देखा इसका graph जब थ्री पाई बाई टू से और पाई बाई टू और थ्री पाई बाई टू के बीच पहुंचे तो इसका graph बेसिकली जब मैंने टेन पाई रखा तो काट नाइन्टी क्या हो जाएगा, काट नाइन्टी होगा, और काट नाइन्टी बेसिकली जीरो होता है, इसलिए ये यहाँ से चलेगा और फिर ऐसे निकल जाएगा, ये टच नहीं होगा, ये ऐसे इन्फिनिटी की ओर चला जाएगा और ये ऐसा इन्फिन-, माइनस इन्फिनिटी की ओर चला जाएगा। यस या नो? जब मैं थ्री पाई बाई टू से फिर इधर आगे बढ़ा, इससे और इसके आगे यहाँ पर फाइव पाई बाई टू लेना है, तो इसका ये इधर से ऐसे जाएगा और फिर ये ऐसे निकल जाएगा। ठीक है, ऐसे इधर भी आएगा कि माइनस पाई बाई टू पर ऐसा हो जाएगा और अपने पास इधर ऐसा हो जाएगा। Are you clear? तो ये आपका graph बन गया किसका, टेन एक्स का graph बन गया। ठीक है, अब बेटा मेरे को देखना है कि इसका डोमेन क्या होगा और इसकी रेंज क्या होगी। तो अगर हम लोग इसके डोमेन की बात करें तो डोमेन माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक तो आ रहा है, बट बीच में कुछ यहाँ पर गैपिंग भी है।
वो गैप क्या है, पाई बाय टू पर मिल नहीं रहा है, थ्री पाई बाय टू पर नहीं मिल रहा है मेरे को graph. इसका मतलब है कि जो डोमेन होगा, डोमेन क्या होगा बेटा, माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी और minus two n plus one pi by two. अगर मैं एन को जीरो पिक करूंगा तो पाई बाय टू पर नहीं मिल रहा, एन को वन पिक करूंगा थ्री पाई बाय टू पर, ऐसे नेगेटिव की ओर भी नहीं मिलेगा। इसका मतलब डोमेन माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी और माइनस जिस पॉइंट पर नहीं मिल रहा है उस पॉइंट को मैंने हटा दिया। जैसे जैसे एन को मैं डिफरेंट डिफरेंट एन की वैल्यू चूज करूंगा मेरे को डिफरेंट डिफरेंट आपको प्लेसेस मिल जाएंगे। अब बात करना है कि सर इसकी रेंज क्या होगी। तो इसका रेंज जो होगा बेटा माइनस बॉटम टू टॉप देखते हैं तो रेंज जो आएगा माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी की ओर आएगा। ठीक है, आर यू क्लियर। अब बात करते हैं कि सर यहाँ पर एन जो होगा वो इंटीजर होगा, यहाँ पर लिख लीजिएगा एन इंटीजर होगा। अब बात करते हैं कि सर इसका पीरियड क्या होगा। तो पीरियड का मतलब है कि कितने डिस्टेंस के बाद वो graph को रिपीट कर रहा है। तो पाई, देखिए पाई डिस्टेंस के बाद ये graph फिर से वही रिपीट कर रहा है। पाई पाई डिस्टेंस के बाद graph अपना क्या कर रहा है, रिपीट कर रहा है। तो इसका जो पीरियड आएगा वो क्या आ जाएगा, पाई आ जाएगा। आर यू क्लियर? तो सब लोग नोट कर लीजिए, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला हमारे पास है काट एक्स का graph. तो काट एक्स का कैसे बनाएंगे, तो सबसे पहले हम लोग एक्स वाई प्लेन ड्रा करते हैं। X axis, Y axis, okay. चलिए कुछ हम लोग यहाँ पर लाइनिंग करते हैं। देखिए ये अपना क्या है, जीरो, इधर क्या मिलेगा, pi by two, pi, three pi by two, two pi, अगला फाइव पाई बाय टू, ठीक है, माइनस पाई बाय टू, माइनस का पाई, माइनस का थ्री पाई बाय टू, माइनस का टू पाई।
ओके, अब देखिए यहाँ पर y is equal to cot x है, क्या है आपके पास, y is equal to cot x। तो y is equal to अगर आपके पास cot x है तो अगर मैं x को जीरो करता हूँ, अगर मैं इफ मान लीजिए x को मैं जीरो पिक करता हूँ तो काट जीरो की वैल्यू इन्फिनिटी आएगी, तो y इन्फिनिटी की ओर चला जाता है। अगर मान लीजिए पाई बाई फोर लोगे तो बेसिकली वन पर तो जाएगा, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं। अगर आप पाई बाई फोर एक्स को लेते हो तो आपके पास y वन पर चला जाता है, और जब आप x को पाई बाई टू लेते हो तो काट पाई बाई टू आपके पास क्या आ जाता है, काट पाई बाई टू आपके पास क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। यस या नो होगा। चलिए अब अगर नेगेटिव में ऐसे जाओगे तो इधर आओगे तो माइनस का पाई बाई टू हो जाएगा, माइनस काट पाई काट माइनस पाई बाई टू, तो इधर आपके पास कहाँ जाएगा ये, ये भी जीरो की ओर चला जाएगा। और जब पाई लोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, यस या नो। तो इसका मतलब क्या है कि जब आप जीरो यहाँ पर पाई बाई टू ले रहे हो तो ये जीरो पर जा रहा है, माइनस पाई बाई टू ले रहे हो तब भी ये जीरो पर जा रहा है, जा रहा है या नहीं जा रहा है। और जैसे जीरो आप पिक करते हो ये इन्फिनिटी को टेंड कर जाता है, जीरो लेने पर इन्फिनिटी को टेंड करता है। इसका मतलब इसका जो graph होगा वो बेसिकली बनेगा कहाँ से, जीरो जैसे आप पाई बाई टू लेते हैं तो मेरे को जीरो मिलता है, इसका मतलब ये यहाँ से स्टार्ट होगा, है ना। और जब आप क्या लेते हो, जीरो लेते हो तो कहाँ चला जाता है, अपने पास ये इन्फिनिटी की ओर चला जाता है। इसका मतलब ये कुछ इधर प्लस इन्फिनिटी की ओर जाएगा और इधर माइनस इन्फिनिटी की ओर चला जाएगा। बात समझ, जब पाई लोगे तो क्या हो जाएगा, काट काट वन एट्टी, यस या नो। तो काट वन एट्टी आएगा तो अपने पास कहाँ चला जाएगा, माइनस का tan ninety which is equal to minus infinity. तो देखो यहाँ पर जब पाई बाई टू लिया तो जीरो पर गया, जब मैं जीरो लिया तो इन्फिनिटी गया, पाई लिया तो माइनस इन्फिनिटी गया। इधर भी जब zero pi minus pi by two लूँगा तो कहाँ जाएगा, प्लस इन्फिनिटी की ओर जाएगा, ये भी ऐसा चला जाएगा, जाएगा या नहीं जाएगा। तो सबसे पहले इधर वाला कहाँ जाएगा, जब आप पाई बाई टू पाई से टू पाई जाओगे तो पाई से टू पाई जाओगे तो फिर से वही आएगा, पाई पर अपने पास कहाँ चला जाएगा, पाई लोगे तो काट पाई, काट पाई मतलब माइनस का tan ninety which is equal to minus infinity.
यस या नो? थ्री पाई बाई टू लोगे तो जीरो पर जाएगा। तो बेसिकली इसका graph कहाँ पर बनेगा? फिर से वही ऐसा ही बन जाएगा भाई। बनेगा या नहीं बनेगा? बन जाएगा। समझ में आ रहा है? यस या नो? इधर भी अपने पास आ जाएगा। यस या नो? Are you clear? तो समझ में आ गया। तो ये अपना graph हो गया। अब हमें देखना है कि सर इसकी डोमेन और रेंज क्या होगी। तो इसकी डोमेन जो होगी, डोमेन कहाँ से देखते हैं? Minus in sorry left to right देखते हैं, रेंज बॉटम से टॉप देखते हैं। यस या नो? तो डोमेन आपको दिख रहा होगा, माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी की ओर जा तो रहे हैं, पर बीच में यहाँ पाई टू पाई पर इधर भी ऐसे नहीं मिल रहा मेरे को graph. यहाँ पर इस पॉइंट पर, इसका मतलब इसका जो डोमेन होगा वो माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी होगा, माइनस का एन पाई जहाँ पर एन बिलोंग करेगा इंटीजर से। जैसे एन की मैं डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू रखूँगा, जब मैं जीरो रखूँगा तो जीरो पर नहीं मिल रहा होगा, मतलब ये जीरो पर नहीं मिल रहा तो उसको बाहर कर देंगे, एक्सेप्ट नहीं करेंगे। जब वन पिक करेंगे तो पाई आ जाएगा, टू पिक करेंगे तो टू पाई पर नहीं मिलेगा, ऐसे नेगेटिव के तरफ नहीं मिलेगा। अब रेंज की बात करो तो माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी की ओर जा तो रहा है, उसमें तो कोई डाउट्स ही नहीं है। तो रेंज क्या हो जाएगा? माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी। यस या नो? Are you clear? Okay. अब बात करना है कि सर इसका जो पीरियड होगा कितना होगा। तो देखो दो graph के बीच का जो डिस्टेंस है और इसमें से b माइनस ए करोगे तो पाई का डिफरेंस आएगा। किसी में दो में देखो, अगर इन दोनों के बीच का गैप देखोगे तो पाई का गैप आएगा, है ना। इसका मतलब पाई डिस्टेंस के बाद ये graph को रिपीट कर रहा है। यस ओके। इसका मतलब जो इसका पीरियड होगा वो कितना हो जाएगा? पाई हो जाएगा। ये था अपने पास काट का graph. अब अगला graph हम लोग सेक का देखते हैं, तो नोट कर लीजिए सब लोग। अगला है हमारे पास y is equal to sec x। तो sec x का कैसे ड्रा करेंगे वो हमें देखना है। तो चलिए सबसे पहले एक्स वाई प्लेन ड्रा करते हैं।
एक्स एक्सिस है, वाई एक्सिस है, ठीक है। और अपन यहाँ पर ड्रा करते हैं एक y is equal to one line, इधर नीचे एक ड्रा करते हैं y is equal to minus one, ठीक है। फिर हम लोग लिखते हैं, इधर ड्रा कर लेते हैं और एक और ले लेते हैं। चलिए ये अपना ड्रा हो गया एक्स वाई प्लेन। ये क्या है अपने पास, जीरो है, ये पाई बाई टू है, पाई है, थ्री पाई बाई टू है, टू पाई है, ठीक है। माइनस पाई बाई टू है, माइनस पाई है, minus three by by two, minus का टू पाई, ठीक है। Are you clear? अब देखिए हम लोग यहाँ पर चलते हैं। अगर मैं x को जीरो पिक करता हूँ, क्या पिक करता हूँ, x को अगर मैं जीरो पिक करता हूँ तो sec zero which is equal to ये वन पर चला जाता है। यहाँ पर मैं x को जीरो पिक करता हूँ तो मेरा graph यहाँ पर तुरंत पहुँचता है, ध्यान से समझिएगा। अब जब मैं पाई बाय टू लेता हूँ तो ये कहाँ चला जाता है, इन्फिनिटी की ओर भाग जाता है, मतलब ऊपर चला जाता है। माइनस पाई बाय टू लेता हूँ तो cos minus theta cos theta ही होता है, तो ये प्लस इन्फिनिटी की ओर जाएगा। इसका मतलब है कि जब मैं यहाँ पर जीरो पिक करता हूँ, देखिए यहाँ पर मैं x को जीरो पिक किया तो y मेरे को वन मिल गया। जब मैं x को पाई बाई टू पिक किया तो यहाँ पर y इन्फिनिटी मिला। जब x को minus pi by two pick किया तो भी मेरे को यहाँ पर क्या मिल गया, y इन्फिनिटी ही मिला। प्लस इन्फिनिटी मतलब ये graph अपना इधर चला जाएगा, यही तो कह रहा है। यहाँ तक क्लियर है। फिर आगे बढ़ते हैं, पाई पर आते हैं तो कास पाई क्या हो जाएगा, कास पाई माइनस वन चला जाएगा। तो देखिए वन लाइन है, ये माइनस वन लाइन है, इसका मतलब graph अपना यहाँ आएगा आएगा। और जैसे यहाँ पर हम लोग रखेंगे, पाई रखा तो माइनस वन पे आया, तो ये graph इधर नीचे की ओर चला जाएगा, नीचे चला आया, इसका मतलब graph हमारा कैसे बनेगा, यहाँ पर वैल्यू रखोगे तो बेसिकली आपके पास क्या आ जाएगा, क्योंकि नीचे है तो माइनस इन्फिनिटी की ओर ही आएगा, इधर हो जाएगा। जब आप यहाँ थ्री पाई बाई टू पर पहुँचे तो अपना graph कहाँ मिला, थ्री पाई बाई टू। देखिए यहाँ तक तो हो गया, देखो हमने पाई रखा तो minus one, pi by two और three pi by two, three pi by two फिर नीचे आया, पाई बाई टू इधर भी आ गया, ठीक है, ओके। अब अगला हम लोग अप्रोच करें देखिए जब हमने यहाँ पर टू पाई और यहाँ फाइव पाई बाई टू आएगा तो टू पाई जैसे रखोगे तो अपने पास क्या आएगा, फिर ये वन पर ही आएगा, ठीक है। और इधर और इधर, इधर आपके पास ये फाइव पाई बाई टू होगा, ठीक है। तो बेसिकली ये graph कहाँ बनेगा, इधर चला जाएगा। फिर से आप वैल्यू रख के चेक कर लीजिए, टू पाई पर ये वन पर जाएगा, थ्री पाई बाई टू पर ये ऊपर चला जाएगा, ठीक है। बात समझ में आ रही है। यहाँ पर पाई से आगे बढ़ोगे तो नीचे की ही ओर आएगा, ध्यान से समझना। ये पाई से आप आगे आओगे, ये थ्री पाई बाई टू से पहले है, इधर आपके पास क्या है, ये पाई बाई टू से पहले है, थ्री पाई बाई टू से, ओ सॉरी पाई बाई टू से आप आगे हो, प्लस इन्फिनिटी की ओर जा रहा है, सॉरी माइनस इन्फिनिटी की ओर, ठीक है, नीचे माइनस इन्फिनिटी है। ये देखिए इन दोनों के बीच में एक graph है, नथिंग, ये टच नहीं करेगा, ओके। ऐसे ये ऊपर है, ये टू पाई जैसे रखोगे और यहाँ पर टू पाई से पहले और टू पाई से बाद चेक करोगे तो अपने पास ये प्लस इन्फिनिटी की ओर दिखेगा। जैसे मान लीजिए two pi plus pi by four करोगे तो आपको ऊपर दिखेगा, इन्फिनिटी ले ले, टू पाई प्लस मान लीजिए आपने क्या रखा, फाइव पाई बाई टू रखा, तो आपके पास कहाँ जाएगा, ये ऊपर की ओर टेंड करेगा। इधर चले आते हैं, आपके पास इधर कहाँ मिलेगा, ये पाई पर मिला, इधर भी मिलेगा, कहाँ पर मिलेगा आपको मिलेगा, ये माइनस पाई पर नीचे की ओर चला जाएगा ये graph, इधर मिल जाएगा। Are you clear? इधर आपको टू पाई पर मिल गया, थ्री पाई पर नहीं मिला, जीरो से माइनस पाई से पाई पर मिला, फिर पाई पर नीचे मिला, फिर अपने पास टू पाई पर मिला, इधर भी आपको टू पाई पर मिलेगा, इधर मिलेगा, ऐसे ऐसे। तो ये अपने पास सेक का graph हो गया। आप इसको कर सकते हो, ठीक है, एक वैल्यू रख के चेक करोगे तो आपको दिखेगा। बात को समझ में आ रही है। यहाँ पर आपको वैल्यू ऐसे ही रखना है, जैसे मैं जीरो से आगे बढ़ा तो पाई बाई टू से पहले पाई बाई टू मान लीजिए मैं लेकर भी चल रहा हूँ पाई बाई टू, ठीक है। जैसे मैंने सेक जीरो रखा तो मेरे को वन पर आया, और मैं पाई बाई टू रखा तो भी मेरे को इन्फिनिटी गया, ठीक है। पर रखना ऐसे ही है आपको, जैसे जीरो रखा, जीरो से अपन पाई बाई फोर रखोगे, कास पाई बाई फोर, तो रूट टू मतलब ऐसे ही ऊपर की ओर चलता चला जाएगा जैसे आप वैल्यू बढ़ाते जाओगे। एग्जैक्ट मैंने वहाँ पर पाई रखा है, ठीक है। ऐसे इधर जब नीचे आप देखोगे तो पाई रखोगे तो नीचे की यहाँ माइनस वन पर आएगा, और जब पाई से थोड़ा सा वैल्यू बढ़ाओगे, पाई से पाई बाई फोर जाओगे तो निगेटिव ही मिलेगा। इधर पाई से माइनस पाई, पाई बाई फोर करोगे तो भी नेगेटिव ही आएगा। ऐसे धीरे धीरे अपन वैल्यू बढ़ाते जाओगे आपको दिखेगा। बात समझ में आ रही है, यस या नो?
ऐसे ही सारे में अपन चेक करोगे तो आपको दिखेगा। अब हम लोग इसका सर देखते हैं, डोमेन और रेंज की बात कर लेते हैं। इसका जो डोमेन आएगा माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी की ओर आएगा, ठीक है, माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी की ओर आएगा। और graph कहाँ कहाँ नहीं मिल रहा है, इधर थ्री पाई बाई टू पे मिल रहा है, नहीं मिल रहा है। क्या यहाँ पाई बाई टू पे मिल रहा है, नहीं मिल रहा है। इसका मतलब two n plus one pi by two और एन बिलोंगिंग टू इंटीजर। बात समझ में आ रही है। रेंज की बात करेंगे तो माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी, ठीक है, या फिर हम लोग ऐसा कर सकते हैं कि माइनस इन्फिनिटी टू वन ले ले सकते हैं, minus infinity to minus one union one to infinity, ये हम लोग बोल सकते हैं, ठीक है, यस या नो, ओके। तो ये अपना हो गया। अब अगर इसके पीरियड की बात करें, इसका पीरियड अपने पास क्या मिलेगा, टू पाई टू पाई के डिस्टेंस पर आपको graph मिल रहा है, रिपीट कर रहा है। टू पाई डिस्टेंस के बाद देखो यहाँ पर pi by two pi three pi, यहाँ जीरो से टू पाई के बाद ये graph रिपीट किया। इधर भी देखो टू पाई, इधर भी आप देख सकते हो ये पाई है माइनस पाई, इन दोनों के बीच का गैपिंग टू पाई ही है। बात समझ में आ रही है। तो ये अपने पास हो गया सेक का graph. अगला हम लोग देखते हैं कोसेक का graph, तो नोट कर लीजिए सब लोग, समझ में आ रहा है यस या नो। अगला हमारे पास है कि y is equal to cosec x का graph बनाना है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाएंगे। सबसे पहले हम लोग एक्स वाई प्लेन ड्रा करते हैं। अपने पास ये एक्स एक्सिस है, ये अपने पास वाई एक्सिस है, ठीक है, और इधर अपने पास थोड़ा सा देखिए एग्जैक्ट तो नहीं बन सकता बोर्ड पर, है ना, तो इसलिए थोड़ा सा आप लोग स्केल से जब बनाएंगे तो एग्जैक्ट आपको दिखेगा। Okay, y is equal to one है, ये y is equal to minus one है।
चलिए ये अपने पास देखिए नेमिंग कर लेते हैं, ये जीरो जीरो होता है, ठीक है, ये हम लोग यहाँ पर जीरो वन लिख रहे हैं, ठीक है, one two sorry pi by two pi three pi by two two pi five pi by two, ठीक है, ओके बेटा। चलो इधर अपन आते हैं, minus pi by two minus pi minus का थ्री पाई बाई टू माइनस का टू पाई। अब जरा समझते हैं, कोसेक पर बात करते हैं। अगर मैं कोसेक एक्स को जीरो पिक करता हूँ तो sine zero one upon cosec zero क्या होगा, वन अपान कोसेक को मैं क्या लिख सकता हूँ, one upon sine zero, sine को जीरो करूँगा जीरो आएगा, वन अपान जीरो इन्फिनिटी हो जाएगा, है ना। इसका मतलब है मैं जीरो पिक करूँगा तो मेरे को इन्फिनिटी पर जाएगा। अगर मैं यहाँ पर पाई बाई टू पिक करूँगा तो ये वन पर जा रहा है, और वन पिक देखो पाई बाई टू पिक कर रहा हूँ तो मेरे को वैल्यू कहाँ जा रही है, एक मिनट थोड़ा सा लिखते हैं। अगर मैं एक्स को जीरो पिक कर रहा हूँ तो y मेरा इन्फिनिटी जा रहा है, अगर मैं x को पाई बाई टू पिक कर रहा हूँ तो मेरा x y कहाँ जा रहा है, y मेरा वन पर जा रहा है। ओके, यस या नो, यहाँ तक आपको बातें समझ में आ रही हैं या नहीं आ रही हैं? आ रही हैं तो बोलो हाँ, ठीक है। और अगर मान लीजिए मैं पाई पिक करता हूँ तो कास इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ ना, क्या लिख सकते हो इसको, वन अपान साइन एक्स। अब अगर आप यहाँ पर पिक करो साइन पाई, तो पाई पिक करोगे तो अपने पास क्या होगा, cos ninety which is equal to zero, one upon infinity पर चला जाएगा। पाई पिक करोगे तो वाई आपको फिर से इन्फिनिटी पर मिलेगा। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कि बेसिकली इसका graph कुछ हमारे पास ऐसा ही बनेगा। देखिए यहाँ पर पाई बाई टू पर वन पे आ रहा है, और जब जीरो रख रहा हूँ तो जीरो ले रहा हूँ तो इधर चला जा रहा है प्लस इन्फिनिटी की ओर, पाई ले रहा हूँ तब भी आपको ऐसा ही जा रहा है। मतलब पाई बाई टू से मैं बड़ा ले रहा हूँ तो भी मेरे को प्लस इन्फिनिटी, इससे छोटा ले रहा हूँ तब भी मेरे को प्लस इन्फिनिटी की ओर जा रहा है। अब जरा हम लोग आगे चलते हैं, पाई से अब मेरे को इधर देखना है, तो जब मैं यहाँ थ्री पाई बाई टू पर आऊँगा तो sine three pi by two क्या होगा, sine one eighty plus pi by two, yes या नो, और साइन माइनस का कास नाइन्टी होगा। यहाँ से आपको कहाँ भेज देगा ये, इधर आपको कहाँ मिलेगा जरा यार इसको समझना। इधर हम लोग आते हैं तो आपको कहाँ मिलता है, थ्री पाई बाई टू रख लो, तो यहाँ पर जैसे अपन रखोगे तो बेसिकली आपके पास ये पहुँचा देगा आपको sine one eighty plus pi by two, यही तो होगा, यस या नो। और sine one eighty plus theta क्या होगा, थर्ड क्वाड्रेंट में आप चले आओगे, आओगे या नहीं आओगे? तो माइनस का क्या मिलेगा आपको, साइन पाई बाई टू मिलेगा। और माइनस का साइन पाई बाई टू होता क्या है बेटा, माइनस वन होता है। इसका मतलब जब मैं थ्री पाई बाई टू पिक करूंगा तो ये मेरे को यहाँ भेज देगा। अब थ्री पाई बाई टू से पाई से आगे अगर आप बढ़ते हो या इससे पहले आते हो और इससे बाद में जाते हो तो मेरे को नेगेटिव की ही ओर टेंड करे, इधर ही आप मेरे को माइनस इन्फिनिटी की ओर ही भेजेगा। ये यहाँ पर ये टच नहीं कर रहा है बेटा, इसको आप समझने की कोशिश करना, ये टच नहीं करेंगे दोनों को, ये माइनस इन्फिनिटी की ओर चला जाएगा। अब जरा इधर आते हैं, इधर तो ये पाई बाई टू पर बन गया, ठीक है। इधर अपने पास ये कहाँ बनेगा, इसको हमें बनाना है। अगर मैं यहाँ पर माइनस पाई बाई टू पर आऊँगा तो जैसे मैं कास यहाँ sine minus pi by two रखूँगा, ये माइनस वन पर मेरे को भेज देगा, फिर से यहाँ पर ये मेरे को भेज दिया। अब जब मैं इससे थोड़ा सा और पहले आऊँगा, आगे बढ़ूँगा, तो ये नेगेटिव की ओर भेजेगा। अगर मैं इधर आता हूँ तो भी तभी तब भी मेरे को ये नेगेटिव की ही ओर भेजेगा। बात समझ में आ रही है? ऐसे अब जब पाई यहाँ तक तो आपने आ गए पाई से, अब माइनस पाई से आगे बढ़ोगे थ्री पाई बाई टू की ओर, तो माइन यहाँ पर साइन माइनस रखोगे तो आपके पास क्या आएगा, माइनस का आएगा, माइनस का एक माइनस पहले से एक माइनस और आएगा, और sine pi by two which is equal ये वन पर चला जाएगा, और वन के पहले और बाद में देखोगे तो प्लस इन्फिनिटी की ओर मेरे को भेज देगा। जैसे साइन का graph बनता था, जरा समझना, साइन का graph आपने देखा होगा, डोमेन रेंज, रेंज क्या होती थी, माइनस वन से वन होती थी, सेम वही फंडा यहाँ पर है। देखो तो ये अपने पास हो गया। अब इसकी हम लोग डोमेन देख लेते हैं। तो डोमेन कहाँ से आ रहा है, माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी की ओर तो आ रहा है, बट बीच बीच में गैप करता हुआ आ रहा है। क्या पाई पर मिल रहा है, क्या जीरो पर मिल रहा है? नहीं मिल रहा है। तो माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी माइनस का एन पाई, एन बिलोंग कहाँ से करेगा, इंटीजर से करेगा। यस या नो, अरे वो क्लियर। डोमेन की तो बात हो गई सर, अगर रेंज देखें तो माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी दिख रहा है क्या? देखो जरा ध्यान से देखो, माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन तक आ रहा है, यूनियन वन से फिर इन्फिनिटी की ओर जा रहा है। पीरियड कितने का, पीरियड कितने के बाद ये graph रिपीट कर रहा है, टू पाई डिस्टेंस के बाद ये graph फिर से मिला। इधर भी देखो टू पाई डिस्टेंस के बाद ये graph फिर से मिला। इसका मतलब जो इसका पीरियड होगा बेटा वो टू पाई होगा। तो ये अपने पास जो ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी थी, सिक्स आइडेंटिटी आपके पास सिक्स सॉरी सिक्स रेशियो थे, sine cos tan cot sec cosec, तो सिक्स का graph अपना फिनिश हो गया। अब हम लोग आते हैं इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस पर, ठीक है। तो चलिए नोट कर लो फिर इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। तो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस में हम लोग क्या पढ़ेंगे, जैसे हमारे पास ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो थे sine cos tan cot sec cosec, तो उसी का हम लोग यहाँ पर इनवर्स पढ़ेंगे कि उसका graph कैसे ड्रा होता है। तो बेसिकली सबसे पहले देखेंगे इसकी डोमेन क्या होगी और रेंज क्या होगी। क्या देखेंगे, इसकी रेंज क्या होगी। तो sine inverse x, cosec inverse x और टेन इनवर्स एक्स, इन तीनों का जो रेंज आएगा इस बार वो कहाँ से आएगा, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच आएगा। और आपके पास cos inverse, sec inverse x और काट इनवर्स एक्स, इन तीनों का जो रेंज आएगा वो जीरो से पाई के बीच आएगा। अब जरा समझना यहाँ पर, जब आपके पास y is equal to sine x का graph होता था तो बेसिकली आपके पास यहाँ पर हम लोग देखेंगे कहाँ से, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, तो आपके पास क्या होता था, कुछ ऐसा graph बनता था। ये क्या होता था आपके पास, पाई बाई टू होता था, ये आपके पास माइनस पाई बाई टू, ये जीरो होता था और ये वन होता था, इधर माइनस वन होता था। यस या नो? तो जब आपके पास साइन एक्स होता था तो होता था, और उसकी डोमेन क्या होती थी, इसकी डोमेन माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी। अगर आप इस यहाँ से इन दोनों के बीच की बात करोगे तो इसकी domain minus pi by two से प्लस पाई, रेंज माइनस वन से प्लस वन के बीच होगी। बट अगर यही इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक की बात करेंगे, अगर ये y is equal to sine inverse x है, इसका मतलब क्या है कि जो डोमेन पहले था अब वो रेंज बन जाएगा और जो रेंज था वो अब डोमेन बन जाएगा। Are you clear? तो इसका graph बेसिकली बनेगा कैसे, तो चलिए यही देखते हैं कि graph बनेगा कैसे। तो अब हम लोग देखेंगे कि y is equal to sine inverse का graph कैसे बनाएंगे। y is equal to sine inverse x का graph.
ठीक है। अब अगर हम लोग यहाँ पर देखें, अगर मैं इसको x बना लूँ, x is equal to इसको साइन y कर सकता हूँ, कर सकता हूँ या नहीं कर सकता हूँ। अब यहाँ पर मेरे को पिक करना है कि अगर मैं यहाँ पर क्या पिक करूँ कि यहाँ पर अगर मैं y को ज़ीरो पिक करता हूँ, इस बार मैं y को ज़ीरो पिक करूँगा, तो जब आप y को ज़ीरो पिक करोगे x ज़ीरो मिलेगा। जब y को पाई बाई टू पिक करोगे तो x वन मिलेगा। जब y को आप माइनस पाई बाई टू पिक करोगे तो आपको x क्या मिलेगा, माइनस वन मिलेगा। Are you clear? ये आपके पास x एक्सिस है, ये आपके पास y एक्सिस है। इसका मतलब क्या हुआ कि जब हम लोग यहाँ पर वैल्यू पिक कर रहे हैं, y ज़ीरो को y ज़ीरो ले रहा हूँ, x ज़ीरो मिल रहा है। जब मैं y को पाई बाई टू पिक कर रहा हूँ तो मेरे पास graph ये पाई बाई टू, y पे पाई बाई टू कुछ इधर होगा और माइनस पाई बाई टू y पे कुछ इधर होगा। जैसे मैं पिक करता जा रहा हूँ मेरे को वैल्यू मिलती जा रही है। जब मैं पाई बाई टू पिक किया तो मैं कहाँ गया, वन की ओर गया, तो वन मान लीजिए कुछ इधर होगा। और जब मैंने माइनस पाई बाई टू की पिक किया तो माइनस वन की ओर गया। तो ये किसका graph आपको मिल गया, ये जो graph बना है आपको, ये y is equal to sine inverse x का graph है। y is equal to sine inverse x का graph है। इसकी जो डोमेन होगी, डोमेन, तो डोमेन आपके पास इस बार क्या होगी, माइनस वन से प्लस वन होगी, क्लोज इंटरवल में माइनस वन से प्लस वन। रेंज क्या होगी, माइनस पाई बाई टू से plus pi by two. Are you clear? तो ये अपने पास साइन इनवर्स एक्स का graph हो गया, ठीक है। तो अगला हम लोग बा-, अगले लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे। Thank you, bye bye, take care.